नमस्कार मैं डॉक्टर रजीद भारती आज फिर आपके लिए इंदी विसाय के अंतरगत इमेल लेकन लेकर आए हो इमेल यानि अप्चारिक इमेल ठीक है अब इसके अंतरगत हम क्या लेकर आए है पुस्तकालाय में इंदी पत्रकाय मगवाने यह तो इमेल ठीक यानि पुस्तकालाय में जो हिंदी पत्रकाय मगवानी है यानि प्राचार से अनरोध करते हुए तो प्रसन देखो कुछ इस प्रकार से है ये दिया हुआ है आप जिस विद्याले में पढ़ते हो वहां के प्राचार को ई-मेल लिखकर पुस्तकाले में हिंदी पत्रकाएं मगवाने के लिए अनरोध कीजिए ठीक तो देखो इसमें क्या है कि तीन बाते महत्पूर होती है आप जब भी इ-मेल लिखें उससे पहले तीन बातें समझे लेने चीए प्रस्ण में एक तो ये कि इ-मेल कौन लिख रहा आप आपका जो भी नाम हो और किसको लिखना है प्राचार को और बिसाय क्या है पुस्तकाले में हिंदी पत्रकाएं मंगवाना ठीक ये अगर तीन बातें आपने समय ले तो बहुत आसानी से आप इ-मेल लिख लोगे अब प्रस्ण में इ-मेल डिया भी हो सकता नहीं भी दिया हो सकता तो यहाँ पर आप अपना मेल आइडी कोई भी कालपने का रख लेना अपराचार का रख लेना अगर दिया रहे तो सिर्फ जैसे इनकी दोनों का अगर दिये होते तो हम वही लिखेंगे नहीं दिये होंगे तो हम अपने मन से लिख सकते हैं अब उत्तर लिखना सुरू करेंगे सबसे पहले लिखेंगे उत्तर उत्तर कवाल लिखेंगे पुस्तकाले में इंदी पतरकाएं मंगवाने के जैसे फ्रॉम है अब पत्र का आप लिख रहे हैं न इमेल पत्र तो इसमें आप अपना mail ID लिख देंगे तो यहाँ पर हमने लिख दिया विवेकपटेल एड़डारे जीमेल डॉट कॉम जो इमेल लिखेगा तो वो क्या करेगा अपना mail ID लिखेगा और जो mail जिसको लिखना भेजना है तो टू में उसका mail ID लिखेगे तो हमने लिख दिया svm.school.gmail.com यह बस यहाँ दियान रखना च्छाते यहाँ यहाँ confused होता है फ्रॉम में हम अपना या जो email भेजना है वो mail ID लिखेगा और टू में जिसको भेजना जो प्राप्त करेगा उसको mail ID लिखना है अब उसके बाद फिर आता है आपका subject तो subject के सामने हम लिख देंगे पुस्तकाले में इंदी पत्रकाएं मगवाने के लिए email उसके नीचे दिया होगा compose email compose email के नीचे हम लिख देंगे सेवा में कॉमा लगा देंगे उसके सामने ठीक लिख देंगे दिनांक में कर दिया हमने 25,2,2,000 तो ये 2X इसलिए बना दिया है क्योंकि जब हम परिच्छा में या कॉपी में लिखेंगे email तो उसमें हम दिनांक सही नहीं लिखेंगे वैसे जब email किसी को आप भेजोगे तो उसमें दिनांक और समय अपने आप लिख कर पहुँच जाएगा यहाँ पर सिर्फ अप्चार रिखता है बाकी email में इसको लिखने की जरूरत नहीं पढ़ती है समय दिनांक की ठीक है अब फिर सेवा में के ठीक नीचे लिख देंगे प्राचार मौधा है और प्राचार मौधा है के नीचे हम लिख देंगे स्कूल का नाम सरसथी बिद्या मंदर इसकूल देरा दून ठीक उसके बाद पर नहीं लाइन्स लिखेंगे मावदा और कौमा लगा देंगे अब हम इसके नीचे लिखेंगे मेल तो मेल इस प्रकार रहेगा उपिरुक्त विशय के संदर्म में विनम निवेदन है कि मेरा नाम विवेख है मैं कच्छा दस्वी का छातर हूँ हमारे विद्याले में हिंदी की कोई पत्रका नहीं आती है मैं और मेरे सहपाथी हिंदी की सिरेश्ट पत्रकाओं से जुड़ना चाहते हैं जिससे हिंदी कव लमई कथा करम आज हिंदी साहित की पत्रकाओं मंगवा दी दें जिससे हम सभी नया और स्रेश्ट साहित पढ़ सके हैं इन्हें पढ़कर हम सभी को निश्चेतलाब मिलेगा अंत में लिख देंगे आप से बिने पूरवक निवेदन है कि हिंदी की उक्त पत्रकाओं लिख देंगे आपका आग्याकारिसिस बिवेग पटेल कच्छा दस्वी तो इस परकार ये इमेल पूरा आपका लिख गया लिखने के बाद पर आपका इमेल कैसा दिखाई देगा ये देखो दिखेगा फ्रॉम टू सबचेट कमपोस पिर सेवा में प्राचार मौदाय फिर मौदाय फिर उप्योग बिसाय में तो इस तरह से ये आपका हो गया पूरा इमेल अब देखो कौन इमेल में क्या महत पूर बाते हैं पहले वो जान लेते हैं एक तो ये कि इमेल तीन भागों में लिख सबसे पहले आप अपना पर्चय देंगे उसके बाद आप समस्या बताएंगे और पिर उसके बाद हम समाधान निकालेंगे तो तीन इस टेम में इमेल लिखोगे ऐसे लिखना सीखोगे तो बहुत आसानी से अपना नाम पर्चय समस्या और समाधान अगरे ये हो गया इसको हम ऐसा email के format में ही लिखेंगे आपनी तरीके से कुछ अलग से ना जोड़ें और एक काम और करेंगे कि जो भी हम email में ये वाक लिखते हैं हम ऐसे वाक्यों का प्रयोग करें जिसे आप आसानी से सरल और सुद लिख पाते हों जो कठे न मुस्किल लगते हों उन सब्दों का प अभ्यास करने के लिए सबसे पहले क्या करेंगे इसे अपनी कॉपी में दो बार देख कर लिख लो तीसरी बार वगएर देखे लिखो और फिर मिलान कर लो जो गलतियां हों उनको सुदार कर लो ऐसा आप इस email में और दूसरे email का अभ्यास करेंगे तो बहुत आसानी से email आपको समझ में आ गया होगा आज के लिए इतना ही अब हम फिर मिलेंगे किसी नए विसे के साथ तब तक के लिए धनवाद